हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Carewell Pharma में। तो आज का हमारा टॉपिक है cell, जो हमारे यूनिट फर्स्ट का चैप्टर टू है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। हम इसको cover करेंगे। अगर हम इसके पहले से चार lecture cover कर चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हों तो आप यहाँ आई बटन में जाकर उसकी प्लेलिस्ट को ओपन करके देख सकते हैं। तो cell जानते हैं हम क्या होता है। तो cell हमारी पूरी बॉडी, ह्यूमन बॉडी का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होता है। मतलब सबसे छोटी इकाई होती है जिससे मिलके हमारे टिश्यू बनते हैं, फिर टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, सिस्टम से हमारी पूरी बॉडी बनती है। तो सबसे छोटी इकाई हमारी क्या होती है, cell होती है। अब हम देखने वाले हैं इसके structure को। आपको फ्रेंड्स इतना याद रखना है कि hap पूरी anatomy and physiology जो है उसमें structure बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और आपको ये ज़रूर बना के आने चाहिए। तो आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ये ज़रूर मतलब पूरा बना लें, एक बार दो तीन बार प्रैक्टिस कर लें, जिससे आपको एग्ज़ाम में हेल्प मिले। आपको ये नोट्स चाहिए होंगे तो मैं ये डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से इनको ईजिली Download कर सकते हैं। तो cell हमको structure फंक्शनल यूनिट है। अब इसके diagram में देखते हैं क्या है। अगर हम सबसे ऊपर से देखें तो ये एक मेम्ब्रेन के द्वारा cover है, इसको हम बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। सबसे अंदर देखें तो सबसे अंदर हमारा ये एक पार्ट आता है, इसको बोलते हैं हम न्यूक्लियस। अब न्यूक्लियस के अंदर भी क्या है, एक न्यूक्लियोलस है, जो ये समझ लो कि न्यूक्लियस का न्यूक्लियस है। अब न्यूक्लियस के इधर साइड जो ये ऐसे हमारे लगे हुए हैं, इनको हम बोलते हैं गोल्गी अपैरेटस, इसको हम गोल्गी कॉम्प्लेक्स भी बोलते हैं। फिर हमारा ये इधर rough and rough endoplasmic reticulum, ये हमारे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये हमारे माइटोकॉन्ड्रिया हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, और ये हमारे सेंट्रोसोम है, और ये हमारे लाइसोसोम्स हैं। तो हम इन्हीं के बारे में आज स्टडी करने वाले हैं। एक एक कंपा, एक एक मतलब ऑर्गेनल्स के बारे में हम पढ़ेंगे। आप ध्यान से देखिएगा, वीडियो थोड़ी लेंथी हो सकती है, फिर भी आप ध्यान से देखना, आपका ये cell वाला कंप्लीट हो जाएगा। ये दस नंबर के हिसाब से अगर आता है तो आपको इतना सारा लिखना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो cell हमारे पूरी बॉडी में दो हंड्रेड डिफरेंट टाइप के cell होते हैं और ये cell division के द्वारा क्या करते हैं, अपने आप को इंक्रीज करते हैं। कैसे, एक cell से दो बने, दो cell से फिर चार बने। अब पार्ट ऑफ cell देख लेते हैं। जैसा आपने diagram में देख लिया, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म। अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो बाहर की लेयर हो गई। अब साइटोप्लाज्म क्या होता है कि जो हमारा ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस से लेके इस मेम्ब्रेन के बीच में जितना कोई ये सारा इलाका है, एरिया है, इसको कौन cover कर रहा है, साइटोप्लाज्म। अब साइटोप्लाज्म भी दो तरह का होता है, दो मतलब भागों में डिवाइड है, एक हमारे साइटोसोल है और एक हमारे ऑर्गेनल्स हैं। अब साइटोसोल क्या है कि जो ये ऑर्गेनल्स हैं, इनको हम ऑर्गेनल्स बोलते हैं, जो माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, एंडोप्लाज्म, ये जितने सारे हैं ये ऑर्गेनल्स हैं। अब ये न्यूक्लियस और इन ऑर्गेनल्स के बीच में ये खाली जगह आपको दिख रही है स्पेस, इस सारे में क्या है, फ्लूइड भरा होता है। इस पूरे इलाके में, एरिया में फ्लूइड भरा होता है, एक विस्कस फ्लूइड, वही फ्लूइड को हम साइटोसोल बोलते हैं।
ठीक है फ्रेंड्स, अब ऑर्गेनल्स में हम देखते हैं कौन-कौन से होते हैं। ई आर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यह भी दो तरह के होते हैं। एक रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यहाँ पे क्या होता है, राइबोसोम कनेक्ट होते हैं। एक हमारे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसमें कुछ नहीं होता। फिर हमारे गोल्गी अपरेटस आते हैं, गोल्गी कॉम्प्लेक्स, ये हमारे गोल्गी कॉम्प्लेक्स हैं। फिर हमारे लाइसोसोम आते हैं, ये रहे। फिर हमारे राइबोसोम आते हैं, यह है। फिर हमारे माइटोकॉन्ड्रिया ये, और फिर सेंट्रोसोम ये। हम एक एक करके इन सब के बारे में पढ़ते हैं। और आखिरी हमारा तीसरा पार्ट जो होता है वो न्यूक्लियस होता है, इसके बारे में भी हम पढ़ते हैं। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन हम नाम से समझते हैं कि ये बाहर की एक मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन प्लाज्मा। तो इसके हम बेसिकली स्ट्रक्चर आपको ये याद करना पड़ेगा, इसको आप बना के आना। और हम इसके तीन फंक्शन समझते हैं। पहला क्या है, अब ये बाहर है तो जो cell के अंदर पूरा एनवायरनमेंट है इसको हम बोलते हैं इंटरनल एनवायरनमेंट, और जो cell के बाहर का ये पूरा एनवायरनमेंट है इसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। अब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या कर रही है, इन दोनों को मतलब सेपरेट कर रही है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से इंटरनल एनवायरनमेंट को सेपरेट कर रही है। एक काम ये हो गया। दूसरा क्या है, यही शेप दे रही है हमें, जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है यही इस cell को शेप दे रही है। दूसरा हमारा शेप हो गया। तीसरा क्या है, मतलब ये प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड कर रही है हमको। अब एक ये बैरियर भी बनाती है, जिससे क्या है, कोई भी बाहर की, ये आप देख रहे हैं तो ये कोई भी चीज़ है जो बाहर के अंदर नहीं आ सकती बिना मतलब इस साइट प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस किए, इसलिए मतलब सेफ रहता है। कम्युनिकेशन में भी ये हेल्पफुल है। अब कोई दूसरे cell से करना हो कोई भी कम्युनिकेट या फिर बाहर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के द्वारा ही होता है। अब यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनी कैसे होती है ये देखते हैं। हम फॉस्फोलिपिड से बनी होती है। फॉस्फोलिपिड बाई लेयर इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये diagram में देख सकते हैं, ये दो लेयर मतलब हैं इसकी, ये फॉस्फोलिपिड, ये फॉस्फोलिपिड, इसको उसे बोलते हैं बाई लेयर। इसी से बनी होती है। इसमें प्रोटीन होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं, कोलेस्ट्रॉल भी हल्के हल्के होते हैं, तो यही सब है। और फ्रेंड्स आपको कंफ्यूज नहीं होना, अगर एग्जाम में आता है fluid mosaic model of plasma membrane, आपको यही स्ट्रक्चर बनाना है और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में लिख देना है। अब हम दूसरा देखते हैं साइटोप्लाज्मा। साइटोप्लाज्मा क्या है हमारा, it is a jelly like fluid which cover cell inside in between nucleus to plasma membrane. अब वही मैंने बताया था, न्यूक्लियस से लेके प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में जो पूरा इलाका है इसको cover कर रहा है हमारा साइटोप्लाज्म। ये हमारा दो भागों में डिवाइड था, एक हमारा साइटोसोल, एक ऑर्गेनल। साइटोसोल मतलब लिक्विड पार्ट है जो ऑर्गेनल्स के अलावा पूरे एरिया को मतलब cover कर रहा है, और ऑर्गेनल्स क्या है जो हमारे मतलब उसी में cover हो रहे हैं साइटोप्लाज्मा के अंदर, जो आपने देखे ही थे। अब हम एक एक करके उन पहले ऑर्गेनल्स को देख लेते हैं सबको, फिर हम उसके बाद न्यूक्लियस को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है, ये एक पैटर्न होता है हमारे पूरे मेम्ब्रेन के अंदर, और जो मतलब सिस्टर्न, अब इसको हम देखते हैं क्या था, सिस्टर्न क्या है कि जो अपना वो है cell है ना, तो cell के अंदर जो ये आप बन रहे हैं, ये चीज़ें जो बन रही है ना, इन्हीं को हम बोलते हैं सिस्टर्न। अब ये है सिस्टर्न है, इनको हम बोलते हैं सिस्टर्न और बेरिंग शेप, अलग अलग शेप की होती हैं। अब ये दूसरा काम करती हैं interconnect network of internal membrane. आपको पता है कैसे याद होंगे ये ऑर्गन? आपको ऑर्गन याद रखना है, फिर उनका एक एक फंक्शन याद रखना है, उतना ही बहुत होता है एग्जाम में लिखने के लिए। उसी को आप दो तीन लाइन में कन्वर्ट करके लिख सकते हैं। हमारा endoplasmic interconnect network of internal membrane का है, और उसके बाद आपको सीधा लिखना है, ये दो तरह के होते हैं, रफ एंडोप्लाज्मिक और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब रफ, अब रफ में सिंपल है, रफ मतलब थोड़े खुरदुरे, मतलब क्या है जिसमें हमारे राइबोसोम अटैच हों, और स्मूथ क्या है मतलब जिसमें हमारे राइबोसोम अटैच नहीं है। तो rough endoplasmic reticulum ribosome attach है, स्मूथ में अटैच नहीं है। रफ क्या करते हैं, अब राइबोसोम का एक मेन फंक्शन होता है कि ये क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। मतलब जो ये वाले ई आर है ना रफ आर, ये भी हमारे प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करेंगे। और हमारे ये स्मूथ एंडोप्लाज्मिक है, ये प्लेन होते हैं, ये हमारे किस में हेल्प करते हैं, फैटी एसिड और ये फॉस्फोलिपिड वगैरह इनकी सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। अब आप ये देख सकते हैं, ये हमारे diagram है, diagram ज़रूर बना के आना फ्रेंड्स। अगर ये दस नंबर में आता है तो आपके इनके इंडिविजुअल भी diagram बनाने पड़ेंगे सेपरेटली। तो ये हमारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसमें हमारे ये आर अटैच है राइबोसोम, और ये हमारे प्लेन है, स्मूथ है। अब हम देखते हैं हमारा एक आगे राइबोसोम के बारे में। अब राइबोसोम का भी आप सीधे देख लें कि ये एक तो आपको मेन चीज़ याद रखनी है, टिनी स्पेयर होते हैं that contain ribosomal R N A and several ribosome protein. मतलब राइबोसोम आपको इतना याद रखना है, टिनी स्पेयर होते हैं और ये प्रोटीन सिंथेसिस में मतलब सबसे मेन रोल इनका मेन काम होता है प्रोटीन सिंथेसिस का। आपको ये दो फंक्शन याद रखने हैं। उसके बाद इसका ये diagram, एक ये स्मॉल सब यूनिट होती है, एक ये लार्ज सब यूनिट होती है, ये आपस में मिलके ये ऐसा होता है। इसे क्लोजली देख रहे हैं इसलिए बस ये मतलब ऊपर से देखते हैं तो ये स्फेयर शेप में दिखाई देता है। ये हमारा राइबोसोम सिंपल हो गया। अब हम देखते हैं गोल्गी कॉम्प्लेक्स के बारे में। लिखा बहुत कुछ है लेकिन मतलब आपको मेन याद रखना है क्या है। तो गोल्गी कॉम्प्लेक्स को हम गोल्गी अपरेटस भी बोलते हैं। एक मेन यह भी है कि कुछ भी लिखा आ सकता है। दूसरा इसका मेन फंक्शन क्या है कि ये प्रोटीन को मॉडिफाइड करता है। जो प्रोटीन उसके द्वारा बन रही है राइबोसोम के द्वारा, उसको ये मॉडिफाई कर रहा है, फिर उसको क्या करता है, स्टोर करता है अपने अंदर, और फिर इसको भेजता है। मतलब सेक्रेटरी वेसल्स होते हैं इनके पास, उसके द्वारा ये मतलब जहाँ पे इसको ज़रूरत होती है ना उस जगह पे ये किस क्या करता है, प्रोटीन को भेजने का काम, मतलब स्टोर करने का काम और भेजने का काम कौन कर रहा है हमारा गोल्गी कॉम्प्लेक्स, किसको, प्रोटीन को। ये इसके मतलब diagram है, cis region, medial region, trans region. Trans region के द्वारा वो मतलब ये सेक्रेटरी से यहाँ है, ट्रांस रीजन के द्वारा वो इसके द्वारा प्रोटीन को भेज देता है यहाँ पे ज़रूरत होती है। आप ये पढ़ भी सकते हैं व्हेन नीडेड.
तो अब हम लास्ट जो आ, वो देखते हैं एक और आगे का लाइजोसोम्स। अब लाइजोसोम्स क्या होते हैं, इसका आपको सिंपल एक लाइसोसोम वर्ड से याद रखना है, डाइजेस्टिव सिस्टम। मतलब ये क्या होता है, cell का डाइजेस्टिव सिस्टम है, जो cell के अंदर भी डाइजेशन होता है अंदर, तो cell के अंदर डाइजेशन काम कौन करता है, लाइसोसोम। अब क्यों कर पाता है ये, क्योंकि इसके अंदर डाइजेस्टिव एंड हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होते हैं, जो मतलब आरएनए, डीएनए, प्रोटीन और लिपिड इनको भी मतलब डाइजेस्ट करने की कैपेसिटी रखते हैं। तो लाइसोसोम वर्ड से हम समझ रहे हैं डाइजेस्टिव सिस्टम। अब हमारा है ये आगे, ये मतलब diagram है लाइसोसोम का, इजी diagram बना सकते हैं। एक स्फीयर बनाया, इसके अंदर टिनी स्फीयर, इसमें लिख दिया डाइजेस्टिव एंजाइम। अब हमारा माइटोकॉन्ड्रिया देखते हैं हम। अब माइटोकॉन्ड्रिया हमारा सबसे इसका है पावर हाउस ऑफ cell, मतलब ये cell का पावर हाउस होता है और ये एटीपी जनरेट करने में करता है। तो सिंपल हमारे इसके दो वर्ड हो गए माइटोकॉन्ड्रिया के कि mitochondria generate ATP, so it is therefore called power house of cell. अब एटीपी मतलब आपको पता है एनर्जी होती है, एटीपी का मतलब होता है एनर्जी एडिनो ट्राइफॉस्फेट, जो अपनी बॉडी में एनर्जी कन्वर्ट करती हैं। अब इसका ये diagram आपको याद रखना है। अगर माइटोकॉन्ड्रिया पाँच नंबर में आता है तब आपको ये पूरा diagram अच्छे से बताना पड़ेगा, इसकी एक एक लेबलिंग पेंसिल से बनाए फ्रेंड, थोड़ा कम दिखाई दे रहा है लेकिन नोट्स में आपको ये क्लियर दिखाई देगा, मैं आपको नोट्स भेज दूंगा। अब हमारा एक ही आता है पेरोक्सिसोमस, ये मतलब ये होता है हमारा जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके अंदर ये होता है, और इसका सिंपल काम होता है ये मतलब जो हाइड्रो मतलब टॉक्सिक होते हैं, टॉक्सिक मतलब होता है जहरीले खतरनाक जो होते हैं, मतलब बाहर से आने वाले, उनको ये रोकता है कैटलाइज मतलब करके, कैटालिसिस के बाद एंजाइम होते हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है फ्रेंड, लेकिन ये माइटोकॉन्ड्रिया और राइबोसोम ये आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं। अब हमारा एक ये आता है यहाँ पे न्यूक्लियस। अब मतलब एक और रह गया हमारा ऑर्गेनल सेंट्रोसोम। अब सेंट्रोसोम वर्ड से आपको याद रखना है, सेंट्रोसोम का सीधा वर्ड है cell division, मतलब जो हमारा cell एक cell से दो cell में कन्वर्ट हो रहा है, दो से चार में, मतलब cell जो डिवाइड हो रहा था वो किसके द्वारा हो रहा है, सेंट्रोसोम की हेल्प से हो रहा है। तो सेंट्रोसोम का एक वर्ड हमको सीधा पता रखना है cell division से। अब हम आखिरी यहाँ पे देखते हैं न्यूक्लियस के बारे में कि न्यूक्लियस क्या होता है। ये हमारा तीसरा मतलब पार्ट है cell का। तो हमारा न्यूक्लियस क्या होता है, ये एक तो हमारा लार्ज ऑर्गन है, मतलब पूरा लार्जेस्ट structure होता है cell के अंदर। थोड़ा वहाँ पे छोटा बनाया था लेकिन ये मतलब होता लार्जेस्ट structure है cell के अंदर। फिर ये डबल मेम्ब्रेन cover करता है, जैसे आप ये देख रहे हैं ये है एक, फिर एक ये है। और डबल मेम्ब्रेन से क्या हो रहा है, जो cell के अंदर हमारा भाग है, जैसे ये देखिए, अब ये हमारा मैंने यहाँ बनाया नहीं छोटे में, डबल मेम्ब्रेन होता है, ये cell इस साइटोप्लाज्मा से अंदर को मतलब अंदर के जो न्यूक्लियोलस हैं उनको सेपरेट कर रहा है इस बाहर के एनवायरनमेंट। अब इसके लिए तो यही बाहर का हो गया, इस cell के लिए ये बाहर का है, लेकिन इस न्यूक्लियस के लिए यही बाहर का एनवायरनमेंट हो गया, तो उससे ये सेपरेट कर रहा है खुद को इस मेम्ब्रेन के द्वारा।
तो यही हमारी है डबल मेम्ब्रेन होती है जो सेपरेट करती है साइटोप्लाज्मा से। फिर इसका आप मेन स्ट्रक्चर स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है, लेकिन इसका मेन आपको याद रखना है aggregation of protein DNA and RNA, मतलब इकट्ठा करके रखता है अपने न्यूक्लियस के अंदर ये डीएनए और आरएनए को। तो यही हमारे फ्रेंड्स है, आपको बस ये सिंपली याद रखना है, इसके diagram याद रखने हैं। आई होप आप लोगों को ये समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट या प्रॉब्लम हो तो आप हमारे whatsapp group में ज्वाइन होकर डायरेक्टली कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं, या आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, जिसमें हम इसके आगे के लेक्चर को cover करेंगे। थैंक यू, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.